तो बच्चों इस वीडियो में सॉल्व करेंगे डियोई की तरफ से प्रोवाइड किये गए क्लास नाइन्थ के लिए सब्जेक्ट इंगलिस्ट की CBE सेशन 2024-25 की वर्कसीट नंबर 11 के सॉल्यूशन को इससे पहले की सभी वर्कसीट और असेस्मेंट का सॉल्यूशन दोनों म वीडियो में अप्लोड एक कॉमेंट में प्लेइलिस्ट की लिंक मिलेगी ओपन करके देख सकते हो ठीक है तो देख लेना सिदा आजो कोस्टन पर एक पैसेज को पढ़कर नीचे जो कोस्टन है इनके आंसर देने हैं ठीक है तो बच्चों इस वर्कसीट में लीची के बारे में बताये गया है कि लीची जो है एक सोब बेरी परिवार के एक सदा बाहर पेंड़े जिसे खान योग फल के लिए उगाया जाता है लीची दक्षन पूर्व एसिया का मूल निवासी है और प्राचीन काल से कैंटो नीज का पसंदीदा फल रहा है ठीक है इसे आप अच्छे से पढ़ लेना डारेक्ट आजो कोस्टन पर ठीक है क्योंकि वर्कसीट इस वीग काफी ज़्यादा प्रोवाइड की गई है टेस्ट याने की सलोनी ने गर्मी के एक दिन ताजा लीची खाया वे इसके स्वात का वर्डन कैसे करेगी ठीक है तो यहाँ पर बच्चो राइट आंसर हो जाएगा उप्षन नमबर ए आरोमेटिक और मस्की सुगंधित और कस्तूरी जैसा ठीक है यहाँ पर इसकांसर मिलेगा आपको यहाँ पर इसकांसर मिलेगा आपको ठीक है ध्यान से पर अग्रापको पढ़लेना इन विच ओप दा फॉलोविंग कंट्रीज इज लीची फूट्स कोमर्सली ग्रोन यानि कि निमन लिकित में से किस देश में लीची फल ब्योसाइक रूप से उगाया जाता है यानि ब्योसाइक लिए उगाया जाता है तो ए उप्षन हो जाएगा चाइना एंड इंडिया ठी यहां पर मेंशन किया गया अगर आप अच्छे से पढ़ोगे तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी आंसर को ढूढ़ने में ठीक है यहां पर आपको साफ साफ पता चल जाएगा अगर आपको पढ़ोगे तो ठीक है अगला कोशन अगला कोशन थर्टे दा लीची ट्री इज प्रोपेगेटेड बाई विच ओफ दा फोलोविंग यानि कि लीची का पैर निम लिखित में से किसके द्वारा फैलता है ठीक है तो यहां पर आपको राइट आंसर हो जाएगो ओप्सन नंबर सी सीड एंड एयर लेरिंग ठीक बीज और वायू लेरिंग द्वारा यहां पर इसका आंसर मेंशन है देख सकते हो यहां पर ठीक है अगर आप पर अगर आपको अच्छे सपड़ोगे सारा आंसर आपको इसी में से मिलेगा अगला कोशन कोशन फोर इफ यू वर टू ग्रो ए लीची ट्री वट इस दा वन मोस्ट इंपोर्टन थिंग विच यू विल टेक केर ओफ चूज दा वेस्ट आंसर फ्रों दा फॉलोविंग यानि कि अगर आपको लीची का पेंड उगाना हो तो सबसे जरूरी चीज क्या होगी जिसका आप ध्यान रखेंगे नीचे दिये गए विकल्पों में से सबसे अच्छा विकल्प चुनें ठीक हैं तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर भी तो प्रोवाइड मौस्चर अराउंड रूट्स यानि कि जड़ों के आजपास नमी प्रदान करने के लिए ठीक है यहाँ पर में से इसका आंसर यहाँ पर ठीक है यह चित ध्यान में रखना तो फिर से एक बार देख लो सभी कोशन के आंसर नमबर 4 में एक अवाज रूट्स नमबर टू में भी ए उप्शन है ओसर नमबर 3 में C है ओसर नमबर 4 में B है ठीक है इसके साथ है वरकशीड कम्प्रेट है कोई डाउट है कोमेंट कर सकते है मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक 요 for watching and take care